हर हर महादेव किसान बंधुओं, मैं लवकुश पाल आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल LK-pal-khetibari में। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे मक्के की खेती के बारे में। मक्के की खेती इस समय गर्मी के दिनों में जायद की खेती करके भयंकर कमाई कर सकते हैं। किसान भाइयों, खेती से एक किसान अच्छा कमाई तभी कर सकता है जब वह हट कर खेती करे, मतलब ऑफ सीजन खेती करे, तो आपको एक अलग तरह का मार्केटिंग मिलेगा और अच्छा दाम भी मिलेगा। किसान भाइयों, जब तक आप ऑफ सीजन खेती नहीं करेंगे तब तक एक बेहतर मुनाफा नहीं कमा पाएंगे। किसान साथियों, इस समय गर्मियों में अगर आप मक्के की खेती कर रहे हैं तो आपको इससे एक बेहतर मुनाफा मिलेगा। तीन तरह से लाभ मिलेगा। पहला, आप कच्चा मक्का भुट्टा बेच सकते हैं। जैसा कि आपको पता है, इसका खूब डिमांड रहता है मार्केट में, इसकी मांग बहुत रहता है, इसका रेट किसान भाइयों बहुत अच्छा मिलता है। दूसरा, जब मक्का पककर तैयार हो जाता है, जब उसका दाना निकाल कर बेच सकते हैं, बेचते हैं, तब इसका भी अच्छा रेट मिलता है। इससे भी किसानों को बहुत ज़्यादा फायदा होता है। तीसरा सबसे फ़ायदा किसान भाइयों, हरा चारा। जब आप भुट्टा बेचेंगे तब उसका जो अवशेष होता है, डंठल बचता है, उसको चारा बनाकर बेच सकते हैं और अपने पशुओं को भी खिला सकते हैं। गर्मी में यह बहुत अच्छे से इसको जानवर खाएंगे। आप इसको अगल-बगल डेयरी फार्मों में भी कांटेक्ट करके बेच सकते हैं। यह बहुत पौष्टिक होता है, इसको खिलाने से दूध की मात्रा बढ़ जाती है, तो इसका भी आप अच्छा खासा लाभ ले सकते हैं। किसान भाइयों, एक और बात, मक्के की खेती के साथ आप अन्य फसलों की खेती, मिश्रित खेती भी कर सकते हैं, क्योंकि मक्के का पौधा बड़ा-बड़ा होता है तो नीचे आप किसी भी किसी भी फसल की खेती कर सकते हैं। इस वीडियो में हम निम्न बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। इसके लिए जलवायु कैसी होगी, मिट्टी कैसा होना चाहिए, बुआई का सही समय क्या होना चाहिए, खेत की तैयारी किस प्रकार होनी चाहिए, खाद कौन उपयोग करें, खाद की मात्रा कितनी होनी चाहिए, बीज कितना लें, बीज उपचार के बारे में, बुआई के लिए दूरी, खरपतवार के लिए क्या प्रयोग करें, इन सारी टॉपिकों पर पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और क्रमवार एक एक करके सभी बिंदुओं पर चर्चा करते हैं। तो वीडियो को बिना भगाए आखिर तक बने रहें। किसान भाइयों, सबसे पहले बात करेंगे जलवायु की। तो जलवायु आपका उष्ण और आर्द्र जलवायु मक्के की खेती के लिए बहुत ही बेस्ट मानी गई है। तापमान की बात करें तो 30 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बहुत ही अच्छा होता है मक्के की भरपूर उत्पादन के लिए। मिट्टी की बात करें तो बलुई दोमट मिट्टी और दोमट मिट्टी मक्के की खेती के लिए काफ़ी उपयुक्त मिट्टी है। बाकी आप किसी प्रकार की मिट्टी में मक्के की खेती कर सकते हैं। खेत की तैयारी की बात करें तो सबसे पहले मिट्टी पलटने वाले से खेत की जुताई करें, फिर उसको एक दो दिन बाद खाली छोड़ दें, एक दो दिन के लिए खाली छोड़ दें ताकि खेत की मिट्टी में हवा धूप लग सके। फिर उसके बाद कल्टीवेटर से मिट्टी को भुरभुरा कर लें। अंतिम जुताई से पहले उसमें खाद के रूप में गोबर खाद चार से पाँच ट्राली डालकर प्रति एकड़ के हिसाब से अच्छे से फैलाकर मिला दें। अगर आप रासायनिक खाद भी डालना चाहते हैं तो लगभग दो बोरी यूरिया, एक बोरी डीएपी, पच्चीस किलो पोटाश डालकर अच्छे से मिला लें, जुताई कर दें। बीज की मात्रा की बात करें तो चार से छः किलो प्रति एकड़ के हिसाब से बीज लें। वैरायटी की बात करें तो आप अपने एरिया के हिसाब से अच्छी क्वालिटी का जो उपलब्ध हो उसका चयन कर सकते हैं। बुआई के समय दूरी की बात करें तो दूरी लगभग 60 से 70 सेंटीमीटर रख सकते हैं और पौधे से पौधे की दूरी 20 से 25 सेंटीमीटर रख सकते हैं। अब किसान भाइयों बात करें खरपतवार की तो पेंडामेथिलिन या फिर एड्राजीन खरपतवार नाशक का उपयोग कर सकते हैं। लगभग 600 ग्राम से 700 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से कर सकते हैं। बुआई से पहले दो तीन दिन पहले सिंचाई कर देना चाहिए। किसान साथियों, अब बात कर लेते हैं मिश्रित खेती की तो गर्मी के दिनों में आप मक्के के साथ मूंग और उड़द की बुआई कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं इसकी खेती करके, इसमें बहुत ही बढ़िया प्रॉफिट मिलता है। अन्य फसल की बात करें तो मूंगफली, सोयाबीन की भी खेती इसके साथ मक्के के साथ मिश्रित खेती के रूप में आप कर सकते हैं। ये काफ़ी मुनाफे की खेती साबित होगी आपके लिए। इस मॉडल से खेती करके गर्मियों में भयंकर कमाई कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, आपको यह जानकारी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं और अगर किसी खेती की जानकारी चाहते हैं तो वो भी कमेंट करके वीडियो में बताएं। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही लगे घंटे वाले बटन को दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कीजिए ताकि समय समय पर आपको खेती बाड़ी संबंधित जानकारी मिलती रहे। इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए हर हर महादेव।